अब देखो आगे वाली टीम के तीन बंदे ज़िंदा हैं, एक किसी और टीम का है। खैर, एक बंदे को मैंने नॉक किया, अब उसे बचाने बंदा ज़रूर आएगा। और यही मेरा मौका है, क्योंकि अभी नहीं तो जब ही नहीं भैया, पेलना ही पड़ेगा। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक इंटेंस ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे हुए PUBG the mobile game play video में। मतलब भैया इसमें सब कुछ है, मतलब पिस्तौल चलाने से लेकर भैया एडब्ल्यूएम से सस्ती स्नाइपिंग सब कुछ। और सही बता रहा हूं, अगर मेरे पे एडब्ल्यूएम नहीं होती ना भाई, और वो शॉट अगर मैं नहीं पेल पाता तो ठिल के रह जाते हम। खैर फिलहाल हम पोचंकी आए हैं और अभी हम जॉन विक की तरह यार पिस्तौल से पूरी स्क्वाड पेल जाएंगे।
मार। मार दिया। भैया मार दो।
अब देखो सीन क्या हो रहा है, पहले एक नंगा बंदा आया, उसके बाद पिस्तौल वाला बंदा। अब आगे आगे देखो यार, क्योंकि गने भयंकर होती जाएंगी। और इसी के साथ सिर्फ एक पिस्तौल से भाई, ये पिस्तौल सही में बढ़िया है भाई, मतलब मजा आ जाता है। डैमेज डूमेज आवाज तो भाई पूछो मत, बिल्कुल दिल खुश हो जाता है। सेटिस्फैक्शन पूरी मिलती है इसको चलाने पे, है ना। और देखो भाई यहाँ पे सीन क्या हो रहा है, पहले नंगा बंदा आया, उसके बाद पिस्तौल लेके, फिर एक भाई शॉटगन लेके आए और आखिर में यार यूएमपी 45। खैर सबको भैया पिस्तौल से पेल दिया है और लूट लाट के नाम पे मिल गई है यार, ढंग की गने मिल चुकी है हमें। तो हाँ अब तो भैया बढ़िया तरीके से पेलेंगे। और मैं आगे जाने ही वाला था बाकी बंदे पेलने के लिए कि इतने में ही मुझे पीछे से फुट स्टेप आते हैं। और ये देखो इस भाई को मैं सोच रहा था कि छोड़ दूं, है ना, वैसे शायद ही छोड़ता मैं क्योंकि लालची बहुत हूं मैं किल का, लेकिन हाँ पर भाई मुक्के चलाने लग गए। तो भैया यहाँ पे मुक्काबाजी चल रही है, क्या चल रहा है यहाँ पे। तो इस बंदे की भी पेटी बनानी पड़ी मुझे, है ना, कहीं मुक्के से यार मेरी पेटी बन जाती तो गलत सीन हो जाते। और भाई लोग अगर आपने वो स्क्वाड वाइप पिस्तौल से उसके लिए एक लाइक नहीं पेला है तो यार लाइक पेल दो, बिल्कुल ये नीले सैक की तरह नीला टैप कर दो लाइक के बटन को। और उसी के साथ मैं रोड के इस पार आ जाता हूं और यूएमपी चला रहा हूं अभी भी। अब यहां पे देखो मुझे यूएमपी पेलनी चाहिए थी क्योंकि यार एकेएम की गोलियां ऐसे बर्बाद करके यार ठीक नहीं होगा। तो मैं बोलता हूं ठीक है यार अब जो भी करेंगे यूएमपी से करेंगे, है ना, मतलब सस्ती गन है, काम चलाओ, गोलियां हैं मेरे पे तो चला लेते हैं, एकेएम की गोली क्लोज रेंज में पेलेंगे। तो देखो एक बंदा उस सामने वाले घर पे बैठा है, तो यूएमपी निकालता हूं मैं और दबादब गोलियां बर्बाद करने लग जाता हूं यहीं पे।
अभी हम वहीं से तो आए यार वहाँ से कैसे लड़ाई हो सकती है?
अब यूएमपी ना मुझे कद्दू भी पसंद नहीं है, ठीक है, इसकी मैं हमेशा बुराई करता रहता हूं, आपको पता है, लेकिन इस गन की ना एक ही चीज सही है, वो है इसकी सप्रेसर वाली आवाज। भाई साहब क्या ही आवाज है, मतलब डैमेज हो ना हो, गोलियां चले ना चले तमीज से यार, पर आवाज सुन के ना भाई बिल्कुल अलग लेवल का मजा आ जाता है। और जैसे कि यहां पे अगर मैं यूएमपी लेके चढ़ता तो मेरे ख्याल से 0.69% चांस थे कि भाई मैं बच के निकलता यहां से, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि भैया मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है यूएमपी पे, ना ही क्लोज रेंज में ना ही मिड रेंज में। भैया लॉन्ग रेंज तो यार क्या ही नाम लूं लॉन्ग रेंज का। तो हाँ इसको पेल दिया एकेएम से, है ना, एकेएम नहीं होता तो यार हम भी ना होते यहाँ पे, यूएमपी से यार नहीं होता, नहीं हो पाता यार, मतलब जुगाड़ भिड़ा के चलाने में सही है, लेकिन जब एकेएम है तो यार एकेएम पटकाओ क्लोज रेंज में। खैर आगे पे गोलियां चले जा रही है, ये ट्रिपल हाउस में तीन सटोरी बिल्डिंग में बंदे बैठे पड़े हैं, तो यहाँ से मैं जितनी भी हो सके उतनी गोलियां भर देता हूं अपने बैग में और अपना गन और मुंह उठा के आगे आ जाता हूं।
एक ट्रिपल स्टोरी चढ़ाओ ट्रिपल स्टोरी चढ़ा। दो हैं।
अब आप यहाँ पे ही देख लो, है ना, कितनी सारी गोलियां पेली भैया, सर पे भी लगी एक आध गोलियां, लेकिन मजा ले भाई कद्दू भी एक बंदा नॉक नहीं हुआ। तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार अब क्या ही कर सकते हैं, तो एक ही निकालनी पड़ती है ना। देखो यार कब तक मजाक करेंगे, यूएमपी से गोलियां बर्बाद कर रहा हूँ सही है, लेकिन बंदे भी तो पेलने पड़ेंगे। और मुझे बस इस बात का डर लग रहा होता है कि भाई देखो सामने बंदे तीन हैं और अगर वो आधे आधा नेट भी फेंक देते ना यार, हमारे साथ गलत सीन हो सकते हैं। तो मैं बोलता हूँ यार इससे पहले वो नेट फेंके, क्यों ना मैं नेट फेंक दूं। और नेट नूट बर्बाद करने के बाद आगे रस करने का टाइम आ गया है।
रुक रुक मैं चढ़ रहा मुझे चढ़ने दे। नीचे कूदा। ऑल डेड
और यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ स्प्रे ट्रांसफर की वजह से जिंदा हूं, है ना। अब सीन क्या होता है, जब हम चौड़ में रस कर रहे होते हैं भाई एक बंदा पीछे कूद जाता है, वो पीछे से गोलियां पेल रहा होता है, मैं बोलता हूं यार इसे पेलो, उसे पेलते ही दो बंदे खिड़की में आ जाते हैं, तो भैया गोली बगैर रोके मैं स्कोप खिड़की पे रखता हूं और धैड़ पैड़ गोलियां पेल के एक और बंदा नॉक कर देता हूं। और यहाँ पे जैसे तैसे बच गए भैया, लग नहीं रहा था कि बचेंगे, तीन बंदे बैठे पड़े थे और एक पीछे से भी आ गया था, तो गलत सीन होते होते बच गए यार। सस्ता स्प्रे ट्रांसफर वगैरह करके पेल के रख दिया बंदों को।
और अब आगे जाएँगे और देखो यार कहाँ कहाँ पे रस करना पड़ेगा हमें। और भाई लोग एक और बात बतानी थी, देखो अगर आपका फोन कतई लैग लूग मारता है, नशे देता रहता है टाइम टू टाइम, तो यार तुम्हारा भाई खुद पोको का गिव अवे कर रहा है, मोबाइल फोन का गिव अवे कर रहा है। देखो मैंने मेरे दोस्तों के पास है वो फोन और मैंने खेल के देखा यार, और काफी सही चलता है उसमें गेम, मतलब बाकी फोनों के मुकाबले काफी बढ़िया चलता है पबजी उसमें। तो यार आपको सिर्फ ज्वाइन करना है रियो टीवी, वहां पे तुम्हारा भाई डेली लाइव स्ट्रीम करता है और गिव अवे के जो भी सीन होंगे सब कुछ लाइव होंगे। तो हाँ यार मतलब पबजी तो खेलना है, दिक्कत किधर आ रही है। तो यार रिहो टीवी डाउनलोड करके तुम्हारे भाई को फॉलो करना मत भूलना यार, और आराम से मैचेस खेलो, साथ में भी खेलेंगे और जीतने वाले को पोको मिलेगा, प्लस यूसी के गिव अवे भी दबा दबा के करता रहता हूं मैं। तो हाँ यार रिहो टीवी का लिंक डिस्क्रिप्शन में, फॉलो जरूर करना।
वो देख लिया इन्होंने शायद। अभी अभी देख लिया।
और यार किल और केडी के लालच में इंसान को क्या क्या नहीं करना पड़ता। मतलब भैया सेभरनी आ रखा हूं मैं, पोचंकी उतरा था, उसके बाद सेभरनी पहुंचा हूं, क्योंकि यार बंदे जितना ढूंढ लो, गाड़ी भगा लो, पेट्रोल फुका लो, भाई कद्दू कोई नहीं मिलता। और मिले भी तो बंदे यहां मिले, और यहाँ पे यार कैंपिंग किस लेवल पे होगी, मतलब सेभरनी है भैया, कैंपिंग तो दबा के होगी। खैर पोचंकी में भी होती है, तो हाँ यार जहाँ पे ज्यादा घर होते हैं वहाँ कैंपिंग दबा के ही होती है। खैर एक बंदे की पेटी बना दी, लेकिन और भी बंदे हैं यहाँ, तो यार गाड़ी घुमा रहा हूँ यहाँ पे भी और पेलने की कोशिश कर रहा हूँ इन्हें। और देखो वो बंदा इस भाई का टीममेट है, चाचा है, ताऊ है, यार मुझे नहीं पता। मतलब एक बंदा इधर पे है, दूसरा बंदा हजारों मीटर दूर दूसरे घर पे, पता नहीं क्या ही सीन चल रहे इनके, ये दूसरी टीम के थे। खैर जो भी हो, मतलब उस भाई ने इतनी गोलियां चलाई, हमको तो कद्दू कुछ ना लगा, लेकिन हमारी जो गाड़ी है ना भाई उसकी ऐसी तैसी कर दी है। और यहाँ पे भी मैं ठिलने वाला था, मतलब ये जो दीवार पे कूदा फांदी करता है ना ये बंदा, ये बहुत गलत होता है भैया, ठिल जाते हैं, मतलब हाथ डालता है दीवार पे, फिर भैया पाँव डालता है, यार इतने में पेटी बन जाती है। खैर यहाँ पे बच रखे हैं समोक वगैरह करते हम दूसरी सस्ती गाड़ी पे जो कि ऊपर से खुली पड़ी है, और वहां से हम निकल लेते हैं यार, नहीं लड़ना चाहता मैं और कैंपर उसे। तो फ्लेयर की तरफ आते हैं और यहाँ पे बंदे छत छुत में पड़े बैठे हैं यहाँ पे। और जैसे अपन लोग इधर पे आते भैया भागम भाग चालू है ना, मतलब यही दरवाजे के सामने कोई खड़ा बैठा था बंदा, हम लोग इधर अंदर घुसते हैं, अब वो किधर जाके छुप गया है यार कद्दू कुछ नहीं पता। और एक ही चीज की कमी है, वो है नेट की, जो कि बहुत जल्द खत्म होने वाली है।
और इसी के साथ गोलाबारी चालू हो जाती है है ना। तो देखो ये जो सस्ता घर है ना आगे, इसके छत पे एक बंदा है, एक बंदा लेफ्ट में भी है जहां तक मुझे फुटी स्टेप आ रहे हैं, और आगे जो छोटा घर होता है वहां पे भी बंदा बैठा है। तो यार पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी होती है।
ऊपर है।
और इस बंदे को लगता है कि भैया नेट करना हलवा है, मतलब मेरे ही घर के सामने खड़े होके भाई नेट खींच के अंदर डाल रहे हैं यार, ऐसे कैसे चलेगा भैया यार, पेटी बनेगी।
ओहो
और क्योंकि बंदे मेरे मुंह के सामने आके नेट खींच रहे तो मैंने सोचा यार मैं तो छुप के खींच ही सकता हूं एक आध नेट, जिनसे कद्दू कुछ नहीं उखड़ेगा। और यहाँ पे दो ढाई नेट बर्बाद करने के बाद मैं बोलता हूँ यार बहुत हो गया, टाइम आ गया है गोलियां चलाने का, क्योंकि नेट से भैया हम कुछ नहीं उखाड़ पा रहे हैं। तो राइट से रस करेंगे और ऊपर जाते ही गलत सीन होंगे, क्योंकि यार बंदे छत छुत में बैठे पड़े हैं, पता नहीं कहां कहां से गोलियां चलाते हैं ये लोग।
देख कैसे? ओ ये रहा ये रहा। आया उसका बंदा। ऑल डेड
और ये दो बंदे भैया चार में कब बदल जाते हैं कद्दू पता नहीं चलता। मतलब इतना पता था यार एक बंदे की पेटी बना दी एक छत में यार, ये बाकी दो बंदे भाई कहां से आए क्या ही पता। खैर इन दोनों को पेल दिया है, पूरे चार बंदे होते हैं, चारों की पेटी बन चुकी है, लोबी जा चुके हैं सबके सब। तो टाइम आ गया है प्लेयर वगैरह लूटने का, है ना। अब देखो जोन भी आ गया है ना, जोन में जाने का भी टाइम आ गया था, लेकिन तुम्हारे भाई ने सब कुछ चुराया, जो भी था प्लेयर से सब कुछ ले लिया। तो हाँ AWM मिल चुकी है भाई को। और यहाँ पे आके भैया थोड़ा रोक के हीलिंग वगैरह पोत लेंगे, क्योंकि देखो रास्ते में ठिल जाए, वो भी ये ओपन गाड़ी से, मतलब इतनी सस्ती गाड़ी है ये क्या ही बताऊं। अगर कोई चाहेगा ना कि भाई दोबारा चलाता हूं गाड़ी के गोलियां भाई तब भी अंदर आके लगती हैं, इसलिए यार इस पे तो भैया रिस्क लेना बहुत ही दिक्कत वाली बात है। खैर ढीठ होने के कारण हम इसी से रिस्क लेते हैं, और यहाँ पे जितने भी बंदे होते हैं ना सबके सब हम पे गोलियां पेलते हैं।
के ऊपर लेना इनके ऊपर लेना। ओ भाई। थोड़ी फाड़ो इनकी। भाई गाड़ी चारों। भाई चारों कौन मेरे हम पे ही गाड़ी है ना सिर्फ़। कोई बात नहीं।
अब गोलियां हम पे बहुत ज्यादा चलती है, लेकिन जैसे तैसे बच के इधर आ जाते हैं। और सामने मुझे एक गाड़ी दिखती है तो यार मैं निकालता हूं और बर्बाद करता हूं एक आध AWM की गोली।
और AWM की दो गोलियाँ और बहुत सारी AKM की गोलियाँ बर्बाद करने के बाद मुझे होश आ जाता है, बोलता भैया क्या कर रहा हूँ, इतनी गोलियाँ बर्बाद। और एक भी गोली नहीं लगी बंदों को यार। खैर मैं बोलता हूँ यार वहाँ पे जो भी सीन हो रहा था भैया एक्शन वहाँ पे दबा के हो रहा था। तो हम लोग अपनी गाड़ी उठाते हैं, ये यही सस्ती वाली, और इधर पे आ जाते हैं, देखते कि भाई सीन शॉट चल क्या रहा है यहाँ पे, है ना। और यार मैं अकेला नहीं हूँ जो स्नाइपिंग कर रहा है, आगे नीचे की तरफ और राइट की तरफ भी बंदे स्नाइपर पेल पेल के चला रहे होते हैं।
ओपी।
और इस स्नाइपर शॉट से भैया खाता खुल जाता है और यार इसी स्नाइपर की वजह से तुम्हारा भाई ये गेम जीतेगा। मतलब भैया जिंदगी मौत का सवाल हो जाता है, अगर एक गोली भी मिस कर देता ना मैं, कद्दू भी नहीं जीत पाते। खैर वो थोड़ा आगे होगा है ना, तब तक आपको थोड़े पबजी के नशे दिखा दिया जाए, जिसमें कोई भी नई बात नहीं है यहाँ पे। अब यहाँ पबजी में आपको बंदों का शकल भी दिखता है है ना, हेड हुड सब कुछ दिखता है। उसके बाद उसके कपड़े भी दिखते हैं, भाई ने लाल रंग के कपड़े पहने थे। लेकिन जब आप सर पे शॉट लगाते हो तब पता चलता है कि यार रिज ग्लिच हो रखा है, बंदा रिज के नीचे है। मतलब आप बस देख सकते हो, उसका कुछ नहीं उखाड़ सकते, जिसमें कोई भी नई बात नहीं है यार, आपको पता ही होगा। मतलब बंदा रिच के पीछे होता है तो बस मार दो गोलियाँ, कर दो बर्बाद, उस पर कद्दू कुछ नहीं लगेगा। खैर उतने में अपन लोग राइट की तरफ निकलते हैं, क्योंकि यार जोन आ गया है और अपना साथ तो कभी देगा नहीं जोन।
अरे ठीक है तोड़ दिया।
और यहाँ पे मतलब सांप का चक्कर मौत से टक्कर की कमी पड़ रही है क्या, जो भैया सैक में भी कैंपिंग बिठा रखी है। मतलब पीछे से एक सांप M4 पेल रहा था, जहाँ तक मुझे पता है सांप ही बना होगा या जो भी सीन था यार, पीछे था, दिक्कत दे रहा था। उसके बाद यहाँ पे मैं गाड़ी रुकता हूँ भैया, ये दरवाजा खोलता है और भैया दरवाजा खोलते ही भाई दे फायरिंग पे फायरिंग। तो इस भाई की मैं पेटी धैड़ पेड़ बना तो भैया सैक सूख में घुसना ना भाई, बहुत गलत सीन वाला काम है। मतलब कभी भी पेटी बन सकती है आपकी, और कई बार मेरी पेटी भी बन चुकी है। तो यार अगर आप इसमें ऐसे घुसते हो तो संभल के घुसना। और मेरे ख्याल से यही वो बंदा था जो पीछे से M4 पटका रहा था, है ना। तो हमारे ये भाई भी नॉक हुए हैं। और यार जब बंदे नॉक होते ना ऐसे ओपन में, बहुत डर लगता है, क्योंकि देखो एक बंदा ओपन में नॉक हुआ है तो यार हो सकता है उसका टीममेट भी अगल बगल हो, है ना। खासकर लास्ट सर्कल में भैया दिक्कत की बात हो जाती है। और अगर सबके सब भी ठिल जाते भैया आपको सीधा किल भी मिलती है, तो भी सतर्क और स... नहीं सावधान और सतर्क रहना, है ना, नहीं तो यार कॉपीराइट दे देंगे डीजल पेट्रोल वाले। तो हाँ, हमेशा सावधान और सतर्क रहना, क्योंकि भैया ये पबजी है और इसमें कभी भी कुछ भी हो सकता है। और यार सांप का चक्कर मौत से टक्कर, आपको पता है क्या सीन होते हैं। खैर मुझे दूर एक बंदा दिखता है और एक और बार फिर से उस बंदे को हेडशॉट दे दिया मैंने, और दोबारा से जोन अपने पे कद्दू भी नहीं बना, है ना। मतलब देखो यार, बगैर गलत सीन हुए चिकन हो जाएगा यार, पबजी भी नहीं चाहता ऐसा हो। पबजी चाहता है कि भैया गलत सीन हो, पंगे हो मेरे साथ। तो टाइम आ गया है रस करने का, और जहां तक आपको याद होगा यार, अपनी सस्ती गाड़ी पहले से है, प्लस इसका टायर भी फटा पड़ा हुआ है, तो हाँ दिक्कतें होने वाली है भैया, मौत से टक्कर ऐसे भी होंगे यहाँ पे, फिर भी निकल पड़ता हूं मैं।
तो भी कम है इसमें। जोन डाल देंगे। यूजी ले लो यूजी ले लो इस वाली।
अब यहां पे हम जैसे तैसे पहुंचते हैं और पेलना शुरू करते हैं। तो हम लोग इधर पे फंस चुके हैं यार, हम अकेले नहीं हैं जो पेलना शुरू करते हैं भाई, उन पे भी A U G A W M पड़ी है, तो हाँ वो भी धड़ पैड़ गोलियां पेल रहे हैं। तो टाइम आ गया है सस्ती स्नाइपिंग का। अब देखो आगे वाली टीम के तीन बंदे जिंदा हैं, एक किसी और टीम का है। खैर एक बंदे को मैंने नॉक किया, अब उसे बचाने बंदा जरूर आएगा और यही मेरा मौका है, क्योंकि अभी नहीं तो जब भी नहीं भैया, पेलना ही पड़ेगा। और मैं सही बता रहा हूँ यार, वो बंदा जो समोक में भगते हुए आया ना समोक से, उसे पेलने के लिए ना मैंने पूरी जान लगा ली थी, कतई सांस सूस रोक दिया था मैंने। मैंने बोला था यार अगर इसे नहीं पेला ना, अगर वो रिवाइव हो गया तो हम कद्दू भी नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि देखो जोन अपने पे है नहीं, आखिरी बंदा किधर है हमें कद्दू भी नहीं पता, और ये रिवाइव हो गया तो यार ये भी साइड से पेलेंगे और हम जोन भगते भगते ठिलेंगे। तो मैं बोलता हूँ भैया ये शॉट मिस कर दिया तो चिकन भूल जाना, और पूरी जान लगा के लग ही जाता है यार शॉट। समूह से भगते हुए आता है बंदा और सीधा सर पे बिल्कुल नॉक, और आखिरी बंदे को एकेएम से पेल देते हैं, और एक आखिरी बंदा सामने है मेरे,
जल्दी कर ले हमें जोन में। ओ ओपी यार।
और आखिरी बंदे को भी भैया AWM चटका के पेटी बनाई जाती है और चिकन ले लिया जाता है। सही बता रहा हूँ यार, देखो अगर मेरे पे AWM नहीं होती और अगर वो शॉट में मिस कर देता ना तो मुझे कद्दू भी नहीं लगता हम जीत पाते यार, बहुत मुश्किल था, क्योंकि जोन अपने पे नहीं था, वो तीन बंदे थे, एक बंदा सामने घर में यार, गाड़ी के नाम पे कद्दू कुछ नहीं थी, तो हाँ भगते भगते ठिलते भगा भगा के हमारी पेटी बनाई जाती। तो पूरी जान लगाई, पेला उस बंदे को भी, और आखिरी बंदे को कतई हलवे की तरह हेडशॉट पेल के पेल दिया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। यार ये स्नाइपर के शॉट के लिए यार समूह से भगते हुए आया बंदा, पूरी जान लगा के पेल दिया। तो हाँ यार लाइक जरूर पेलना वीडियो को, नीला टैप कर दो, आप भी पूरी जान लगा के पेल दो लाइक के बटन को। बस फ़ोन मत तोड़ना, अगर तोड़ भी देते तो कोई सीन नहीं है यार, मतलब इतना इत, इस कदर तोड़ना कि भैया गेम घूम चले। कल मिलते हैं, जाते जाते वीडियो को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब, अरे भैया वीडियो को कैसे सब्सक्राइब करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।